Hello students, मैं हूं zuba'r saifi and I welcome you to my YouTube channel Orator Institute of English. So मेरा पर्सनली मानना है कि titus andronicus जो है वो विलियम Shakespeare का सबसे भयानक, डरावना, हीनियस प्ले है। इस प्ले के अंदर बहुत सारे कारनामे होते हैं। किसी को जिंदा दफनाया जाता है, किसी को लटका कर मारा जाता है, किसी की गर्दनें उतार दी जाती हैं, कभी जिंदा मांस पकाया जाता है, रेप होता है, हाथ काटे जाते हैं, ज़बान काटी जाती है। तो ये जो प्ले है ये हीनियस क्राइम से भरा हुआ है। एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि किसको लटका कर मारा गया, किसको जिंदा दफना कर मारा गया, क्लाउन के साथ क्या हुआ, नर्स के साथ क्या हुआ, शायरॉन और डेमेट्रियस को किस तरह से मारा गया। इन सभी क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस पर्टिकुलर टॉपिक पर मैंने एक बहुत अच्छा ब्लॉग लिखा है। अगर आप ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं इस सीन की तो आप उस ब्लॉग को पढ़ सकते हैं। ब्लॉग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट आपको उसी का मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो चलिए शुरू करते हैं इस बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो को।
सबसे पहले बात करेंगे Alarbus की। Alarbus टमोरा का सबसे बड़ा बेटा है। टमोरा को जब स्टार्टिंग में लाया जाता है बंदी बनाकर तो उसके साथ उसके तीन बेटे होते हैं, उसमें से एक है Alarbus. इसे प्ले की स्टार्टिंग में जलाकर मार दिया जाता है। इसे दरअसल सेक्रीफाइस किया जाता है, इसकी बलि दी जाती है titus andronicus के मरे हुए बेटों की आत्मा की शांति के लिए, उनको ट्रिब्यूट देने के लिए। नेक्स्ट, म्यूटियस। म्यूटियस titus andronicus का ही एक बेटा है। म्यूटियस जो है अपनी बहन Lavinia की मदद करता है जब वो बैसियनस के साथ भागती है। अब हमारा जो titus andronicus है वो एक ट्रेडिशनलिस्ट यानी कि परंपरावादी आदमी है। जब उसे इस बात का पता लगता है कि म्यूटियस ने अपनी बहन को भगाने में मदद करी तो बाप अपने ही बेटे म्यूटियस को चाकू मारकर मार देता है। उसे ऐसा लगता है कि म्यूटियस ने जो मदद करी है अपनी बहन की भागने में, ऐसा कर कर उसने राजा को धोखा दिया है, क्योंकि राजा अगर किसी लड़की से शादी करने का फैसला ले ले तो लड़की को उससे शादी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो बाप है वो अपनी ही बेटी के साथ नहीं है, अपने ही बेटे के साथ नहीं है, वो राजा और उस देश की परंपरा के साथ है। तो इसी वजह से म्यूटियस को titus andronicus अपने हाथों से मार देता है। नेक्स्ट, बैसियनस। बैसियनस राजा सैटर्निनस का छोटा भाई है और इसे मार देते हैं चाकू से शायरॉन और डेमेट्रियस। जंगल में मारते हैं जब ये हंट पर होते हैं यानी शिकार पर होते हैं। क्विंटियस और मार्टियस को बैसियनस के कत्ल के इल्ज़ाम में फंसा दिया जाता है।
क्विंटस और मार्टियस जो हैं वो titus andronicus के बेटे हैं दोनों, और इन्हें जो है मार दिया जाता है, एग्जीक्यूट कर दिया जाता है बैसियानस के कत्ल के इल्ज़ाम में, क्योंकि एरॉन जो है वो इन दोनों को फंसा देता है बैसियानस के मर्डर के लिए। अभी हमने ऊपर पढ़ाया आपको कि बैसियानस को मारता कौन है, शायरन और डिमेट्रियस। तो ये बेचारे बेकार में मारे जाते हैं दोनों। आगे बढ़ते हैं, बड़ी ही इंटरेस्टिंग मौत है नर्स की। एक सीन है जहाँ पर नर्स आती है एक काले बच्चे को लेकर, मूर यानी अफ्रीकन मूल के एक बच्चे को लेकर, जो दरअसल नाजायज औलाद है टमोरा और एरॉन की। वो एरॉन से कहती है कि तुम इस बच्चे को मार दो क्योंकि ये बच्चा महारानी टमोरा के लिए शर्मिंदगी का सबब बन जाएगा, क्योंकि किसी को नहीं पता कि सीक्रेटली अफेयर चल रहा है टमोरा और एरॉन का। एरॉन जो है वो चिल्लाता है और अपने बेटे के डिफेंस में चिल्लाता है बहुत तेज़ और कहता है कि नहीं, काला रंग सबसे अच्छा रंग होता है, मैं किसी को अपने बच्चे को हाथ नहीं लगाने दूंगा। वो ये राज छिपाने के लिए कि ये बच्चा मेरा है जो टमोरा से हुआ है, वो नर्स को मार देता है। तो नर्स को कौन मारता है? एरॉन। नेक्स्ट, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लाउन। भैया एक क्लाउन है जो दरबार में आता है टाइटस के लेटर देने सैटर्निनस को, और उसके साथ में दो कबूतर भी होते हैं इसके पास। जब वो लेटर पढ़ता है सैटर्निनस तो उसे गुस्सा आ जाता है सैटर्निनस को, और वो क्लाउन को मारने का आदेश देता है और क्लाउन को फांसी पर लटका दिया जाता है। बस यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि who was hanged in Titus Andronicus, आपको याद रखना है क्लाउन को फांसी पर लटकाया गया है। नेक्स्ट है शायरॉन और डिमेट्रियस, ये दोनों टमोरा के बेटे हैं और ये इस प्ले का जो सेंट्रल क्राइम है वो करते हैं। इससे खफा होकर जो हमारा titus andronicus है इनके गले काट देता है, क्योंकि इन दोनों ने उसकी बेटी के साथ गलत काम किया। वो शायरन और डिमेट्रियस की हड्डियों, गोश्त और मांस को बेक करता है और उनकी पाई बनाता है, और वो बनाई गई पाई वो एक दावत का आयोजन करता है और उस दावत में, उस फीस्ट में वो ये पाई शायरन और डिमेट्रियस की माँ टमोरा को खिलाता है। नेक्स्ट, लेविनिया। लेविनिया जो है वो titus andronicus की बेटी है। इसका रेप करते हैं शायरन और डिमेट्रियस यानी कि टमोरा के बेटे, और ये ना सिर्फ रेप करते हैं बल्कि इसकी ज़बान और इसके दोनों हाथ काट देते हैं ताकि ये पहचान ना कर सके अपने रेपिस्ट की, ना तो बोलकर और ना ही लिखकर। टाइटस जो है वो अपनी बेटी को लास्ट में मार देता है उसी सीन में जिस सीन में वो टमोरो को इनके बेटे के गोश्त से बनी हुई पाई खिलाता है। उस सीन में ये अपनी बेटी को ये कहकर मार देता है कि आज मैं अपनी बेटी के दुख और दर्द को ख़त्म कर रहा हूँ। इसके बाद जो टमोरा है, ठीक, वो टमोरा को भी मार देता है अपनी बेटी को मारने के बाद। तो लेविनिया और टमोरा को titus andronicus मार देता है।
जब टाइटस अपनी बेटी और टमोरा दोनों को मार देता है, उसके बाद titus andronicus को सैटर्निनस मार देता है और सैटर्निनस को ल्यूशियस मार देता है, जो इकलौता सर्वाइविंग बेटा है टाइटस का। अदरवाइज टाइटस के सारे बेटे प्लेग के लास्ट होते होते मर जाते हैं। ल्यूशियस जो है वो अपने बाप का बदला लेता है और सैटर्निनस राजा को मार देता है और खुद रोम का अगला राजा बनता है। उसके बाद बारी आती है एरॉन की। इसे जिंदा दफना दिया जाता है गर्दन तक और इसे मरने के लिए छोड़ दिया जाता है।
सो, खून में थोड़ी सी सनसनी सी महसूस हुई, चिल्स महसूस होते हैं जब भी हम इस प्ले को पढ़ते हैं। जब भी मैं क्लास में से कितनी भी बार पढ़ाऊँ मुझे हमेशा ऐसा ही महसूस होता है। इसी तरह का ये थोड़ा सा भयानक सा प्ले है। चलिए अगली वीडियो में मिलेंगे आपसे। अगर आप किसी एक पर्टिकुलर सीन के ऊपर कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि सर नेक्स्ट वीडियो इस सीन को समझाते हुए बना दीजिए। बाकी यूपी टीजीटी पीजीटी के लिए ग्रामर का बैच चल रहा है, आप उसे ज्वाइन करें, व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर लें उसके लिए। टीजीटी का लिटरेचर का बैच भी है और इसके अलावा टीजीटी पीजीटी के नोट्स भी हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए तो भी आप व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे जल्दी ही नई वीडियो में। शेयर करें इस वीडियो को प्लीज़।